हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी लोग? तो कैसा जा रहा है आपका समर वेकेशन? I hope आप सभी का समर वेकेशन अच्छे से जा रहा होगा। अभी चलो हम थोड़ी सी पढ़ाई कर लेते हैं। आज से हम सेवन स्टैंडर्ड का हमारा जो पोर्शन है स्टार्ट कर रहे हैं हम। ओके, आज से आपको हमारे सारे वीडियोस रेगुलरली मिलते रहेंगे। तो देखो आज हम इंग्लिश का 1.1 करेंगे जिसका नाम है Past present future. ठीक है, ये मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा हिंदी में, इसके लिए आप वीडियो आखिर तक जरूर देखना। अगले वीडियो में आपको इसके क्वेश्चन आंसर भी मिल जाएंगे, तो वो भी हमारे चैनल के सेवन स्टैंडर्ड के प्लेलिस्ट में आप जाकर देख सकते हो। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखो हमारे पोएम का नाम है Past present future. इसको लिखा किसने है? यहाँ पर देखो जो हमारी, अ, पोइट जिन्होंने लिखा है उनका नाम है एमिली ब्रोंटी। इन्होंने हमारे पोएम ये लिखा है। तो देखते हैं इन्होंने पोएम में क्या बोला है। इसमें इन्होंने बताया है कि हमारा Past कैसे रहता है और हमारा जो present है अगर हम उसमें अच्छे से काम करें, अच्छे से पढ़ाई करें तो हमारा future कैसे अच्छा हो सकता है, वो चीज़ें इन्होंने इस पोएम में बताया है। तो चलो देखते हैं। यहाँ पर देखो Past का मतलब आपको मालूम है क्या होता है, जो समय बीत गया है। Present मतलब जो समय चल रहा है जिसको हम, अ, वर्तमान काल बोलते हैं। Future मतलब जो आने वाला समय है जिसको हम भविष्य काल बोलते हैं। क्लियर? अब देखो यहाँ पर क्या बोले, tell me tell me smiling child what the past is like to thee, an autumn evening soft and mild with a wind that sighs mournfully. यहाँ पर देखो स्माइलिंग मतलब क्या होता है, मुस्कुराता। ठीक है, Past मतलब आपको मैंने बताया है जो समय बीत गया है, ब-, अ, भूतकाल जिसे हम बो-, बोलते हैं। ऑटम मतलब क्या होता है, देखो ऑटम मतलब होता है एक ऐसा सीजन रहता है जिसको हम पतझड़ का मौसम आपने सुना है, उसको हम बोलते हैं ऑटम का सीजन। ठीक है, पतझड़ ये कब आता है, ये देखो आता है, अ, समर और विंटर के बीच में आता है। ठीक है, ये आएगा आपका सितंबर और अक्टूबर में रहता है ये मौसम। ओके, सॉफ्ट मतलब क्या आप बोल सकते हो शांत, माइल्ड मतलब क्या आप बोल सकते हो कि एकदम हल्का, ना ज़्यादा गर्म ना ज़्यादा ठंडा। और मोर्नफुली मतलब क्या होता है, सैडली आप बोल सकते हो, उदासी से। ठीक है, अब देखो यहाँ पर ये जो पोएट है वो क्या पूछ रहे हैं कि tell me tell me smiling child what the past is like to thee. और देखो दी का मतलब क्या होता है, देखो पुराने समय में ना इंग्लिश में यू को, यू की जगह ना दी बोलते थे। ठीक है, यू नहीं बोलते, दी बोलते थे। तो अभी हम क्या यू बोलते हैं, तो पोएट ने पुराना वर्ड यूज किया है दी। यहाँ पर पोएट क्या पूछ रहे हैं कि बताओ बताओ मुझे हंसते हुए बच्चे, जो तुम्हारा Past था, जो तुम्हारा बीता हुआ समय था वो कैसा था। तो उस पर वो बच्ची क्या बोल रही है, an autumn evening soft and mild with a wind that sighs mournfully. तो बच्ची क्या बोली कि मेरा Past जो ऑटम का सीजन रहता है उसके शाम की तरह था, एकदम शांत, और एक जो ऑटम में हवा चलती है शाम के टाइम एकदम स्लो स्लो, ऐसा लगता है उदासी से हवा चल रही है, वैसा था मेरा Past. ऐसा क्यों बच्ची बोल रही है? देखो जब कोई हमसे गलत काम हमारे Past में हो जाता है तो हम उदास रहते हैं उसको सोचकर। फॉर एग्जाम्पल अब समझ लो आपके मैथ्स का पेपर था बीस मार्क्स का, ठीक है, आपने पंद्रह मार्क्स का अटेम्प्ट किया और आपको मतलब आपने गलती से पंद्रह मार्क्स का किया, आपको लगा आपने पूरा बीस मार्क्स का कर दिया, लेकिन आपको बाद में पता चला कि पेपर के पीछे भी क्वेश्चन थे, आपने सिर्फ सामने वाला अटेम्प्ट कर दिया, आपको ये नहीं पता था कि पेपर के पीछे भी क्वेश्चन दिए हुए थे, दो क्वेश्चन। तो आप वो सोचकर बाद में उदास होते हो कि काश मैंने वो भी अगर कर दिया होता दो क्वेश्चन पीछे के भी, तो मुझे और मार्क्स मिलते। तो ऐसी कुछ गलतियों को सोचकर जब हम उदास होते हैं तो वही यहाँ पर उस बच्ची ने बोला है। ओके, चलो अभी आगे चलते हैं। Tell me what is the present hour, a green and flowery spray where a young bird sits gathering its power to mount and fly away. यहाँ पर देखो, अब पहले हम मीनिंग देख, देख लेते हैं सब। देखो present आवर मतलब क्या, वर्तमान का समय, जो अभी समय चल रहा है। ग्रीन एंड फ्लावरी मतलब कि हरी भरी फ्लावर से भरी हुई। स्प्रे मतलब क्या होता है, स्प्रे मतलब होता है शाखा, जिसको हम डाल बोलते हैं, ओके, ब्रांच आप बोल सकते हो। यंग बर्ड मतलब कि छोटी चिड़िया जो अभी एज में जो कम हो। गैदरिंग मतलब क्या, जमा करना। पावर मतलब ताकत। माउंट मतलब क्या, गेटअप, उठना। फ्लाई अवे मतलब उड़ते उड़कर दूर चले जाना। ओके, समझ गए आप। अब देखते हैं, अब देखो यहाँ पर क्या है, tell me what is the present hour. अब पोएट देखो वापिस वो बच्ची से पूछ रहे हैं कि अब मुझे बताओ तुम्हारा वर्तमान कैसा है, तुम्हारा जो ये समय चल रहा है वो समय कैसा है। तो बच्ची क्या बोल रही है उस पर, a green and flowery spray where a young bird sits gathering its power to mount and fly away. तो बच्ची बोल रही है कि जो मेरा अभी का समय है वो, वो इस तरीके से है कि एक हरी भरी, एक हरी भरी फूलों से भरी हुई एक डाल है, एक शाखा है, जिस पर एक छोटी चिड़िया बैठी है, वो अपनी पावर को जमा कर रही है, अपनी ताकत को जमा कर रही है ताकि वो उड़कर कहीं दूर चली जाए, कहीं आगे निकल जाए। यहाँ पर क्या बोला गया है आप समझे, जैसे कि जो आपका अभी का समय है, आप क्या कर रहे हो, अभी पढ़ाई कर रहे हो, तो आप समझ लो एक डाल पर बैठे हुए हो और आप अगर अच्छे से पढ़ाई करोगे, एकदम मन लगाकर जी लगाकर पढ़ाई करोगे, तो आप के अंदर एक पावर आएगी, पावर जमा करोगे आप, फिर future में आप एक लंबी उड़ान भरोगे, कामयाब बनोगे। ठीक है, ओके, क्लियर। चलते अभी अगले स्टेंजा पे क्या बोल रहे हैं, and what is the future, happy one, a sea beneath a cloudless sun, a mighty glorious dazzling sea stretching into infinity. Okay, अब देखो यहाँ पर हम पहले मीनिंग देख लेते हैं क्या यहाँ पर बोल रहे हैं। देखो future मतलब क्या होता है, भविष्य, ठीक है। हैप्पी मतलब खुशियों से भरा, बीनीथ मतलब नीचे, सी मतलब आपको मालूम है समुद्र, क्लाउडलेस सन मतलब कि जब आसमान में जब सूरज रहता है ना, बिना कोई बादल के, जब बादल आसमान में नहीं रहते हैं, सिर्फ सूरज रहता है, तो उसको क्लाउडलेस सन बोला गया है। माइटी मतलब आप क्या बोल सकते हो, वेरी पावरफुल, ग्लोरियस मतलब शानदार आप बोल सकते हो, डेजलिंग मतलब बहुत ही ज्यादा चमकदार, स्ट्रेचिंग मतलब फैला हुआ, इन्फिनिटी मतलब कि जिसका कोई अंत ना हो। ठीक है, अब देखो यहां पर क्या बोल रहे हैं, पोएट जो थे वो क्या बोले? And what is the future happy one. तो पोएट जो थे वो बच्ची से पूछ रहे हैं कि और तुम्हारा future कैसा होगा, क्या खुशियों से भरा होगा? तो उस पर बच्ची क्या बोल रही है? A sea beneath a cloudless sun. बोल रही है कि मेरा जो future है वो एक चमकते हुए सूरज के नीचे जैसे समुद्र रहता है वैसे है। तो कैसा रहता है समुद्र? A mighty glorious dazzling sea stretching into infinity. मेरा जो future है वो एक चमकते हुए सूरज के नीचे जो समुद्र रहता है वैसा है, जो एक बहुत ही पावरफुल, शानदार, चमकता हुआ समुद्र रहता है, जो कहाँ तक फैला हुआ है किसी को पता ही नहीं, उसका कोई अंत ही नहीं है। वैसा मेरा future होगा, वैसा मेरा भविष्य होगा, अगर मैं अपना present अच्छे से बिताऊँगी तो। ठीक है, ये बच्ची ने अपना Past कैसा उदासी, उदा, उसका Past कैसा गया जिसकी वजह से वो उदास है, लेकिन अपने present को खराब नहीं कर रही है, अपने present में वो पावर जमा कर रही है, ताकत जमा कर रही है, ताकि वो अपने future में उड़ पाए और ज़्यादा सक्सेसफुल हो पाए। तो अगर वो ऐसा करेगी तो उसका future कैसा होगा? एक जो चमकते हुए सूरज के नीचे जो समुद्र रहता है, ताकतवर, एकदम चमकदार और कहाँ तक फैला हुआ किसी को नहीं पता, जिसका अंत कोई ना हो, वैसा उसका future होगा, वो एकदम सक्सेसफुल होगी। ठीक है, क्लियर? और देखो जो हमारे इस पोएम के पोएट है उनका नाम क्या है? एमिली ब्रोंटी, जो हमने स्टार्टिंग में देखा था इनका नाम। ओके, तो यहाँ पर हमारी पोएम कंप्लीट हो गई है। I hope आपको ये अच्छे से समझी होगी ये पोएम। आप इसको पढ़ लो, रिवाइज कर लो। अगले वीडियो में मैं आपको दूंगा इसके क्वेश्चन आंसर, तो आप वो वीडियो जरूर देखना। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.